सगरबचो संगी समारो के सौवे संस्क्रन की छटी संध्या का शुभारम काशी की नाट्य संस्था राम की शक्ति पूजा का नाट्य मंचन हुआ पड़ि सुरकांतिर पाठी निराला की कालजी रचना के मंचन में तीन रित्म विधाओं का उपयोग किया गया चाओ भरतनाट्यों इम कथक निर्त विधाओं के साथ अभिनाय संगीत अथा प्रकाश के बेहतर तारमेल से यह मंचन आकरशक बन पड़ा राम रामल युद्ध स्वयम शक्ति को रामल की ओर से युद्ध करता दे खतुत सहित राम के मनुभावों लक्षमन हनुमान आदी के निप्तित्व में घंगोर संगराम के द्रिश्यों जामवन द्वारा राम को रामल से बड़ी देवी अराधना करने के लिए प्रसंगों का कुशलता से मंचन किया गया विवमेश शुकला की परिकल्पना का संगीत सेयोजन जेपी शर्मा और गायन आशिश मिश्टा ने दिया राम की भूमिका, स्वाती, सीता और देवी, दुरगा नंदिनी, लक्षमन साखी, हनुमान, विविशन और जामवन, तापस, सुग्रिव और अंगत की भूमिका, पूजा, शाष्वत ने सफ़ल पर पुरुवक निभाई दूसरी परसुती में पंदभूशाण एनराजम के वाईलिन वादन का रहा, वादन के आरम में उन्होंने आलाप से राग भागेश्री में आलाप और जोड बजाया जाला से वादन को विस्टार दिया, अंत में उन्होंने पायो जी मे तो राम रतन धन पायो की धुन से समापन किया वाईलिन वादन में उनकी पुत्री संगिता शंकरन ने सहयोग किया, उनके साथ तबले पर अभिशेक मिश्राने संगत किया संकट मोचन बाबा के दरबार में पदमिर्श्री मालनी अवस्ती ने भी अपनी हाजरी लगाई उन्होंने छोटा ख्याल में एक बंदिश लंका जो धाय गए स्वामी को काज कर रहे से गायन के शुरुआत की इसके बाद राग माच खमाज में ठुमरी जाग पड़ी मै तो पिया के जगाने से फिर इसी राग में दादरा तोहे लई के संवरिया निकल चल बाएं और बलम तोरे जगड़े में रहन गई से गायन को विराम दिया इनके साथ हार्मोनियम पर पड़ी धरम नात्मिश शा और तबले पर लंदन निवासी बनारसी संजू साहे ने प्रभावी संगत किया अलात बहारे याद तिहारे हाई साथाने नजरिया संवरियारे पहनी सारी पहनी सारी पहनी सारी गुलाबी तो नरियारे महे मारे नजरिया संवरियारे महे मारे नजरिया संवरियारे